मस्कार दोस्तों मेरे चैनल Modern Classes में आप लोग का स्वागत है चलिए आज हम लोग कुछ नया सीखने वाले हैं Profit Loss का एक नया टोपिक और बहुत ही अच्छा टोपिक है इससे प्रश्ण बहुत ज्यादा यह प्रश्ण है गलत बाट पर अधारीद प्रश्ण अंगे और इसमें होता क्या है कि कोई भी दुकांदार वेइमानी करने लगता है और आपको करता क्या है यह केजी चीनी के जगह पे कुछ कम चीनी देता है यानि 900 ग्राम देगा या 800 ग्राम लेगा इस प्रकार से जब प दुकांदार उसको profit होता है कितना profit होता है इसे ही related प्रोष्ण आते हैं चलिए दोस्तों हम लोगे start करते हैं ध्यान से देखिएगा हम आपको जो बताएंगे बहुत ही का इस्तिमाल करता है ध्यान दीजेगा वह एक केजी का रहा है लेकिन वह उसके पास जो तोनने का बाट जो है वह कम है वह 800 ग्राम का ही उच कर रहा है तो इस प्रिरड में बोल रहा है कि तदा अनुसार लाब का प्रतिसत क्या होगा पहले हम इसके बेसिक को समझाते हैं यह क अर्थ हिया है कि जितना में हम खरीदे हैं उतना ही में आपको दे रहे हैं वह तौल कितना रहा है तो सिर्फ 800 ग्राम आप समझेगा कि वह एक केजी जब चीनी को खरीदा था तो 100 रुपया में खरीद के लाया है लेकिन वह सही खरीद के लाया है लेकिन आपको दे कितना र तो इससे से आपका प्रोडम सोल भाजाता है तो उसको कितना बेनिफिट हुआ बाई 20 रुपया का बेनिफिट हुआ कितना पे 80 रुपया पे तब 20 बटा में 80 गुणे 100 कर देंगे मेरा काम केलिए हजाएगा यह हुआ हमारा बेसिक नियब अचली उसको लोग बोट पर देखते हैं करिसे दनाएंगे जहां से देखिएगा बोल रहा है क्या कि जो एक हजार ग्राम माल लेते हैं एक हजार ग्राम जो चीनी है इस चीनी को वह 100 रुपया में खरीद के लाया है यानि सीपी किया है लेकिन ह हमें क्या दे रहा है कि सौ रुपया में क्या दे रहा है में आट-100 ग्राम सिर्फ चीनी दे रहा है हो और कह रहा है हम से कि हम लागत मुले पर ही दे रहे अ इसकी जो चोरी है यहां असपस्छ टुॉक्त से देखी जा रही है तो उसकी जो बचत हो क्या है ध evenings करू हूआ दी सोाय में वेच रहा है हां देखिए में ... वेच रहा है जो निसके बाद क्या हुआ잇ंग8 ? परफिट मठेंच हम किस पर निन होगा रहा है , वह किस पर निकल पर हमेंगे कितना का profit हुआ है वाई 20 का profit हुए यहां असपस टूप से देखा जा रहा है फिर गुना करेंगा हम 100 से 24 के 84 से हम गुना करेंगे 25 यानि कि 25% आपका right answer हो जाएगा आप अपना answer मिला लेजिए आपका answer जो होगा वह यह आपका right answer होगा लेकिन हम इस तर बनाएंगे नहीं थोड़ा सा आपको एक छोटा method basic से हट के tricky method बताते हैं कैसे बनाएंगे ध्यान दिखेगा चलिए जो tricky method है कुछ इस प्रकार से है कि वह जो आपको जितना कम दे रहा है उसको हम उपर लिखेंगे जितना कम दे रहा है कितना कम दे रहा है व जितना मात्रा कम क्या है उसको हम उपर लिखेंगे क्या लिखेंगे यहां आपको डेटेस में लिखेंगे कम मात्रा आप फिर बटे में क्या लिखेंगे जितना आपको दे रहा है यानि 800 ग्राम दे रहा है तो 800 ग्राम दे रहा है तो आपको दे रहा है तो हम यहां लिखें अब फिर गुना कर देंगे हम यानि multiply कर देंगे 100 से यहां से हमारा profit percentage असानी से निकल जाएगा देखिए तो जो सवाल इसमें है क्या कह रहा है कि एक केजी का दवा करता है लेकिन देर कितना रहा है वही सिर्फ 800 ग्राम हमें इस्तेमाल करके दे रहा है जब 800 ग्राम दे रहा है तो कितना हमें कम दे रहा है तो 200 ग्राम कम दे रहा है हम फिर 800 ग्राम को नीचे लिख देंगे आप फिर गुना कर देंगे 100 से, आसानी से आप निकाल सकते हैं 2 चवगों के, 8-4 से 25 परशन यहां मेरा हुआ, ट्रिकी मेठट इसको आप नोट डाउन कर लीजेगा, बेसिक से भी हम बता चुके, साथी साथ ट्रिक से भी बता चुके, चलिए इसका हम प्रयोग कुछ अगले सवाल में करते हैं, आपको समझ में आएगा, चलिए अगला प्रशन देखते हैं, चलिए हमारा अगला प्रशन कुछ इस प्रकार से है, एक बेइमान ब्यापारी बस्तुओं के क्रय मुल्ले पर बेचने का दावा करता है, परंतु 1 kg की जगह पे 850 ग्राम अकली बाट का प आपको 1 kg का राहिए, एक शोता है, 1000 Glenn ग्राम होता है, लेकन आपको दे कितना राहिए, सिर्फ 850 ग्राम देतरा है, तो आपको पहले बाद्य प्रशन उसमें बटायों थे, कि जितना कम दे राहए, उसको उपर लिखेंगे, जितना कम दे राहिए, वार दे कितना रहिए 850 50 ग्राम दे रहे उसको हम नीचे लिखेंगे उसके बाद गुणा कर देंगे हम हंडेट से असानी से प्रोफिट पर्सेंटेज आपका निकल जाएगा बहुत ही असान तरीका है इससे असान कुछ नहीं हो सकता है देखिए पांस से कटाएंगे पांती पंद्रव पांस से सत्र से आए आए आप अप्सन नमबर मिला लीजिए आपका कौन सा सरी होगा सी ओप्सन सरी होगा तो इस प्रकार से हम ऐसे प्रशन को बनाते हैं हमको उम्मीद है कि इस कुश्चन आपको बढ़िया समझ माया होगा और आप आगे का टोटल सवार बना भी लेजिए चलिए एक अगला कोशन कुछ इस प्रकार से एक बेइमान दुकानदार अपने माल को क्राय मुल ले पर बेचने का दावा करता है किन्तु वह एक केजी के आस्थान पर नौशोफ़चास ग्राम बाट का इस्तिमाल करता है ध्यान दीजे एक केजी का रहा है लेकिन कितना हमें दे रहा कितना कम दे रहा है सिर्फ पचास ग्राम कम दे रहा है तो 56 do क्या 50 go भरा हैLD हमेन कम दे रहा हैं DRKeffect कि में के द्वाहः ग्राया ओसको द्लिक्ताथ जितने कम दे रहा है उसको भूपर लिखेंगे जितना दे रहा है उसको नीचे लिकले ए रोसके बाद क्या करेंगे में 100 ग्यान तक स्वसे गुना कुझा करणा है चलिये चलिए इसको कर रहेंगे तो क्या हजागा उननीस आप देखिए यहां से आ क्या रहा है आपका बटा में उननाईस परशेट इतना ही आ रहा है देखिए आपका option भी मिल गया option नमबर जो डी है वही आपका right answer है तो देखिए दोस्तों बहुत ही असान सवाल थे सब देखिए जो यह question है यह पिछले कई बार SSC में पुछा गया है repeat किया और railway में भी आया है आप जाके उठा की देख सकते हैं previous question में maximum बार देखा गया है कि यह प्रशन आया हुए देखिए अब जो basic नियम हम लोग पढ़े ह है उसका यूज करेंगे थोड़ा सा जो अगला प्रशन है यह तो जल्दी आता नहीं है लेकिन हमें बताना फर्ज है यह अभी प्रीवेस एर क्वेस्टन ही है तो देखिए इसमें थोड़ा सा घुमाएगा तो किस प्रकार से घुमाएगा एक ब्यापारी के पास एक हुआ है बहुत ज्यादा टप नहीं है इसको बनाने के लिए आपको थुड़ा सा बेसिक नोलेज होना चाहिए क्या इसमें बता रहा है वह एक तौन्ने वाला बाट रखा है वह एक केजी का ही है लेकिन हम से क्या बता रहे हो देखिए हम बार्रासौ ग्राम का यह बाट र अधिक लेंगे अंकीत उस पर च्प रहा है प्रिंटिट प्रइस है वह 10 परचंट अधिक है चली इसको हम कैसे बनाएंगी तो पहली बात पीवा जो एक हजार ग्राम किया क्या सकते हैं कि यह एक हजार ग्राम को यह था बता रहा है सब्सक्राइब एक हजार ग्राम को एक हजार में खरीदा होगा एक हजार ग्राम को यहां हम रूपया लिख रहे हैं, एक हजार ग्राम को एक हजार रूपया में खरीदा होगा, तो हमें जब बारा सो रूपया में बता रहा है, तो हमें कितना में देता हो, हमें वह देता बारा सो रूपया में, ध्यान दीजेगा, एक हजार ग्राम का प्रा उर्पया लेता लेकिन तो और कह रहा हो कि हम 10 पर्शend आम से अधिक लेना चाहते हैं तो हम्ख़िता हम अधिक लेकर दिया उभी चलिए लेटी अच्छ़ों यहां यानिERS लेकिता हुआ खेंगी कि अटिता है वह बंगर मरश्म जूड़ें ग्याव है समझे, एक हजार ग्राम बस्तु को खरीदा है, वह एक हजार रुपय में, हमसे कहा रहा है, कि हम 1200 ग्राम बता रहा है, और बेचने के लिए कि 10% हम अधिक में बेचेंगे, तो 10% अधिक में 1200 ग्राम में दिया है, तो उसका अधि वर्जिनल लागत मुले पर ही लेता, तो कि एक बनाद रुप्यू है उसको लाव कितना हुआ अब बताई इसको लाव कितना हुआ अब आप Profit Parcentage अईसे निकले गा कि 320 रुपया उसको प्रोफिट हुआ यहां कि 320 रुप्या प्रोफिट हुआ है कितना है एक हजार पह जाए क्योंकि Profit पर करते हैं यह आपका какую प्राय यह आपका क्या है न आपका क्या चलिए पर करते हैं किस से वह हैं deposit से बस आपका answer आपके द्रहें अगया ही 22 빠şnet मिला लीजे लिए जो है यह है दो दों दोस्तों आपको लड़क ktohan φेंते हैं कुछ और यह 12 पर नखिये लरगे tika चलिए इसको अच्छे से पढ़िएगा, साथी साथ इससे रिलेटेड आप किसी भी बूक में question खोजेगा, मिलेगा, जरूर मिलेगा, और उसको बनाने का प्रयास किजिएगा, चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, तो चलिए दोस्तों हम एक आप से छोटा सा request करेंगे, वीडियो पहले पूरा देखेंगे, इसके लिए धन्यवाद, आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा, यदि आपको अच्छा लगा होतो, और मेरे चैनल को सक्स्क्राइब कर लिजेगा, लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइगन को प्रेस कर लिजेगा, दोस कि आप सिर्फ अकेले फैदाना लेजिए, दोस्तों को भी फैदा दीजिए, धन्यवाद,